नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको एक बहुत बढ़िया स्टोरी सुनाने वाले हैं, सती अनुसुईया की। सती अनुसुईया महर्षि अत्रि ऋषि की पत्नी थी, जो कि पतिव्रता धर्म के कारण सुविख्यात थी। एक दिन देव ऋषि नारद जी बारी बारी से विष्णु जी, शिव जी और ब्रह्मा जी की अनुपस्थिति में विष्णु लोक, शिवलोक तथा ब्रह्मा लोक पहुँचे और वहाँ जाकर उन्होंने लक्ष्मी जी, पार्वती जी और सावित्री जी के सामने अनुसुईया के पतिव्रता धर्म की बढ़ चढ़ के प्रशंसा की तथा कहा कि समस्त सृष्टि में उससे बढ़कर कोई पतिव्रता नारी नहीं है। नारद जी की बातें सुनकर तीनों देवियाँ सोचने लगी कि आखिर ऐसा अनुसुईया के अंदर क्या है। इस उनको ईर्ष्या होने लगी और जब नारद जी वहाँ से चले गए तो बाद में जब लक्ष्मी तथा पार्वती एक जगह इकट्ठी हुई तथा अनुसुईया के पतिव्रता धर्म को खंडित करने के बारे में सोचने लगी। उन्होंने निश्चय किया कि हम अपने पतियों को वहाँ भेजकर अनुसुईया का पतिव्रत धर्म खंडित करवाएँगे। ब्रह्मा, विष्णु और शिव जब अपने स्थान पर पहुँचे तो तीनों देवियों ने अनुसुईया का पतिव्रत धर्म खंडित करने की जिद की। तीनों देवों ने बहुत समझाया कि ये पाप है, हमसे मत करवाओ, परंतु देवियों ने उनकी एक न सुनी और अंत में देवों को राजी होना पड़ा। तीनों देवों ने साधु का वेश धारण किया और अत्रि ऋषि के आश्रम में पहुँचे। वहाँ पहुंचकर वे बोले कि हे देवी, हमें आप भोजन कराइए, हम आपका भोजन एक शर्त पर ग्रहण करेंगे, यदि आप हमें निवस्त्र होकर भोजन कराओगी। अनुसुईया ने साधुओं के साप के भय से तथा अतिथि सेवा से वंचित रहने के पाप के भय से परमात्मा से प्रार्थना की कि हे ईश्वर, इन तीनों को छह छह महीने के बच्चे के आयु के शिशु बनाओ, जिससे मेरा पतिव्रत धर्म भी खंडित न हो तथा साधुओं को आहार भी प्राप्त हो, वह अतिथि सेवा न करने का पाप भी न लगे। परमेश्वर की कृपा से तीनों देवता छह छह महीने के बच्चे बन गए तथा अनुसुईया ने तीनों को निवस्त्र होकर दूध पिलाया तथा पानले में लौटा दिया। जब तीनों देवों अपने स्थान पर नहीं लौटे तो देवियाँ व्याकुल हो गई। तब नारद ने वहाँ आकर सारी बात बताई कि तीनों देवों को तो अनुसुईया ने अपने सतीत्व से बालक बना दिया है। ये सुनकर तीनों देवियाँ ने अत्रि ऋषि के आश्रम पर पहुंचकर माता अनुसुईया से मा, माफी मांगी और कहा कि हमसे इस अवश्य यह गलती हुई है, इनके लाख मना करने पर भी हमने इन्हें ये घृणित कार्य करने भेजा, कृपया आप इन्हें पुनः उसी अवस्था में कीजिए, आपके हम आभारी होंगी। इतना सुनकर अत्रि ऋषि की पत्नी अनुसुईया ने तीनों बालक को वापस उनके वास्तविक रूप में ला दिया।